सर एक सवाल है मेरा कि ठीक है जो भी कुछ हुआ समझ में आता है, लेकिन लाल किले में पहुँच के झंडा फहराने का क्या मतलब होता है?
नहीं, लाल किले पर झंडा फहरा के गुनाह क्या किया है आप ये बताइए आप उन्होंने। एक बात एक बात तो मैं ये जानना चाहता हूँ, मैं यूँ जानना चाहता हूँ ये चीजें, इनको आप ये भी देखें कि माननीय प्रधानमंत्री, भारत के प्रधानमंत्री, वर्तमान प्रधानमंत्री, उस लाल किले को जो ऐतिहासिक धरोहर है, देश की धरोहर है, जब वो किसी प्राइवेट व्यक्ति को सौंप देते हैं, कैसे सौंप देते हैं, किस अधिकार से सौंप देते हैं वो, उनको क्या अधिकार है, कैसे सौंप दिया जब राष्ट्र की संपत्ति है वो, उन्होंने कैसे दे दिया? पता नहीं डालमिया है या बिरला को किसी को दिया हुआ है, मुझे नहीं मालूम एग्जैक्ट, मैं भूल रहा हूँ इस समय, एग्जैक्ट मुझे नहीं मालूम, लेकिन वो किसी प्राइवेट उसको दिया हुआ है, कैसे दे दिया आपने? दूसरा, अगर देश के प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री हैं, भारत के जो गणतंत्र भारत है उसके प्रधानमंत्री हैं, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र के प्रधानमंत्री हैं, वो एक धर्म विशेष का मंदिर उसका शिलान्यास करते हैं, संविधान का सरासर उल्लंघन करते हैं, कैसे कर रहे हैं वो? उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होनी चाहिए क्या? किस आधार पर कर रहे हैं वो, किस अधिकार से कर रहे हैं वो, किस क्या कानून है, कानूनी अधिकार है, संवैधानिक आधार है जिसके आधार पर कर रहे हैं। इसका मतलब वो संविधान का खुला उल्लंघन कर रहे हैं, संविधान का अपमान कर रहे हैं। इस देश की धर्मनिरपेक्ष परंपरा जिसमें सभी धर्म के लोगों को अपना धर्म मानने की इजाजत है और सरकार का कोई धर्म नहीं है और प्रधानमंत्री सरकार है, तो सरकार होते हुए आप एक धर्म विशेष का जो है प्रचार कर रहे हैं और उसका जो है मंदिर का शिलान्यास कर रहे हैं, तो आपने अपराध नहीं किया। अगर उन्होंने किया, दूसरी बात, अगर माना किया गया तो वो व्यक्ति कौन है भाई? जिस तरह की न्यूज आ रही है, जिस तरह का मीडिया चल रहा है, जिस तरह की इंफॉर्मेशन आ रही है, वीडियोस चल रही हैं, फोटोज आ रहे हैं, उन फोटोज के हिसाब से, उन वीडियोस के हिसाब से वो व्यक्ति जिसने वहाँ पे झंडा फहराया है, वो व्यक्ति तो बीजेपी का करीबी लगता है। शायद गृह मंत्री या प्रधानमंत्री के साथ भी उनकी फोटो चल रही है। सनी देओल के जो चुनाव प्रचार में वो बाकायदा उस प्रचार में शामिल रहा है वो व्यक्ति, वो बीजेपी का आदमी है। या लगा नहीं सके पता लोग, यही तो हो सकता, ज्यादा ज्यादा यही तो है कि जो किसान नेता है शायद उसका पता नहीं लगा पाए कि भाई ये बीजेपी का आदमी, तो वो बीजेपी का आदमी है। और कैसे जब 11 बजे का समय है कि 11 बजे से परेड शुरू होगी किसानों की, 7 बजे कैसे आपने निकलने दिया, कैसे रास्ता दे दिया वहाँ से सिंघू बॉर्डर से, जो लोग वहाँ से जो है लाल किले तक पहुँच गए, इसके लिए जिम्मेदार कौन है? और अगर आपने जो वीडियोस देखी हैं तो लाल किले पर पुलिस बड़े आराम से बैठी है, कुर्सियों पर बैठी है, कोई कार्रवाई पुलिस नहीं कर रही है। क्यों नहीं कर रही है भाई?
क्यों बैठी है चुप? क्या कारण है? और उन लोगों ने झंडा फहराया और उसके बाद में वो तीन साढ़े तीन घंटे तक जैसा बताया जा रहा है कि वहाँ रहे और उसके बाद शांतिपूर्वक आगे उन्होंने कोई हिंसा नहीं की, किसी को गाली नहीं दी, कोई बदतमीजी नहीं की, किसी को कोई डंडा नहीं मारा, कुछ नहीं किया, वहाँ से निकल आए वो। कुछ लोग वहाँ से आईटीओ चले गए और जो आईटीओ भी गए हैं, आईटीओ में अगर आप देखें तो जो लोग गए हैं उनमें से जिस व्यक्ति की मौत हुई है उस व्यक्ति की मौत इस तरह से हुई है कि उसको यहाँ गोली लगी। इस तरफ अगर आप देखें तो यहाँ राइट साइड में उसको गोली लगी है और गोली लगने के बाद उसका बैलेंस बेकार खराब हुआ है और वो ट्रैक्टर जो पलट गया है। जिम्मेदार कौन है? और गोली पुलिस पुलिस की गोली है वो उसको जो लगी है।
नहीं, बताया तो ये जा रहा है कि वो किसान ही जो है बैरिकेड तोड़ने के लिए इतनी स्पीड से आ रहा था ताकि बैरिकेड को तोड़ के वो दिल्ली के अंदर घुस सके।
चलिए मैं मान लेता हूँ वो बैरिकेड को तोड़ के दिल्ली में घुस सके। इस बात को अगर आप सोचें, आपको मालूम है कल कितने लोग थे? मैं लोगों को समझाना चाहता हूँ, कल दिल्ली में पाँच लाख से ज्यादा ट्रैक्टर किसानों के थे और लगभग पचास लाख से ज्यादा किसानों की संख्या थी कल, जिसकी बात कर रहे हैं। अगर दिल्ली में घुसने की ही बात होती या दिल्ली में कब्जा करने वाली ही बात होती, कल उन्हें कोई नहीं रोक सकता था। इतनी बड़ी तादाद थी, इस तरह के लोग वो था, मतलब पूरा जो है जन सैलाब था। लेकिन कहीं कोई भी घटना इस तरह की उन्होंने नहीं की। हाँ, जो लोग पहुँचे तो मैं बता रहा हूँ कि किसके समर्थित है, जो रिपोर्ट आ रहे हैं उसके हिसाब से तो वही है कि जो लाल किले तक पहुँचे हैं वो लोग बीजेपी के समर्थित लोग हैं, बीजेपी के साथ में खड़े हुए नजर आ रहे हैं और बीजेपी ही बदनाम कर रही है। तो क्या यह नहीं माना जाए कि ये जो लोग हैं बीजेपी ने घुसाए हैं और इस आंदोलन को बदनाम करने के लिए, इस आंदोलन पर धब्बा लगाने के लिए, जो आंदोलन बासठ दिन से इतने शांतिपूर्वक तरीके से, इतने व्यवस्थित और अनुशासित तरीके से चला है, वो यकायक अनुशासन कैसे तोड़ेगा? नहीं तोड़ा, उनमें से किसी ने नहीं तोड़ा है।
नहीं तो वीडियो तो सर ऐसी भी तो आ रही है ना, जो तलवार लेकर पुलिस वालों के ऊपर भी ताने हुए हैं। कुछ वीडियो ऐसे आ रही है जो ट्रैक्टर लेकर के पुलिस वालों के ऊपर चढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं।
निश्चित रूप से ऐसी वीडियो मैंने भी देखी है, लेकिन उसकी शुरुआत कैसे हुई है? क्या किसानों का दिमाग खराब है कि जाके जो यूँ ट्रैक्टर चला देंगे? निश्चित रूप से जो व्यवस्था बनानी चाहिए थी वो व्यवस्था नहीं बनाई गई और आपस में कहीं ना कहीं टकराव हुआ है, और टकराव जब होता है तो इधर से उधर से कुछ भी होता है, ऐसा नहीं है। और जो चोटें आई हैं, मैं आपके माध्यम से जिन भी साथियों को, एक हमारा साथी जो शहीद हो गया है कल, जिसको पुलिस की गोली लगी आईटीओ पे, उसको भी, उसके परिवार को भी और श्रद्धांजलि देता हूँ और परिवार को संवेदना व्यक्त करता हूँ। और जो भी और पुलिस के भी हमारे जितने साथी हैं जिनको भी चोटें आई हैं, कम आई हो या ज्यादा आई हो, हैं सब हमारे ही भाई, हैं सब हमारे अपने ही। और किसानों को भी जिनको भी चोटें आई हैं, चाहे जो भी हो, जो घटना जैसे भी घटी है उसमें जो भी चोटें आई हैं उनके प्रति मेरी संवेदना है। ये अच्छा नहीं हुआ और मैं उनके जल्दी स्वस्थ होने की कामना करता हूँ। लेकिन एक चीज आप देखें, इतनी बड़ी संख्या में पचास लाख से ज़्यादा किसान और पाँच लाख से ज़्यादा ट्रैक्टर, इतनी बड़ी संख्या में अगर हो, ये छुटपुट घटना अगर हुई है तो क्या आपको इसके पीछे कहीं कोई षड्यंत्र नज़र नहीं आता? मेरे विचार से कहीं ना कोई कोई षड्यंत्र है। कहीं ना कहीं इस आंदोलन को बदनाम करने की साजिश है। और मेरी बात इस बात से सिद्ध हो जाती है कि जिस तरह से कल से ये गोदी मीडिया लगातार चीख रहा है, चीख चिल्ला रहा है कि ये कर दिया, वो कर दिया और ऐसा हो गया, लाल किले पे झंडा फहरा दिया, यहाँ ये कर दिया, वहाँ कर दिया, ये केवल और केवल इस आंदोलन को बदनाम करने की कोशिश है। आंदोलन के उस पक्ष को क्यों नहीं दिखा रहा है ये गोदी मीडिया, जो आंदोलन इतना बड़ा, मतलब इतनी सी चीज़ आप दिखा रहे हो जो आप ही की वजह से है, और इतनी बड़ी चीज़ को आप नहीं दिखा रहे हो जो इतना व्यवस्थित तरीके से, शांतिपूर्वक तरीके से सब संपन्न हो गया। उन किसान नेताओं की जो समझदारी है, उन किसान नेताओं का जो ज़बरदस्त प्रयास रहा है कि अपने साथियों को जो रूट दिया है उसी रूट पर ले जाएँ डाइवर्ट करके, उसे कोई नहीं दिखा रहा।
चलिए ठीक है सर, तो आप एक एक सवाल का जवाब दे दीजिए, क्या झंडा फहराना गलत है या सही है? आप ये।
बिल देखिए, झंडा फहराना इन अर्थों में अगर प्रधानमंत्री उस लाल किले को किसी प्राइवेट को जो है दे देते हैं और प्रधानमंत्री संवैधानिक पद पर होते हुए, देश, देश के प्रधानमंत्री होते हुए, और संविधान उन्हें इजाजत नहीं देता, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र के प्रधानमंत्री होते हुए वो अगर किसी धर्म विशेष का प्रचार करते हैं और शिलान्यास करते हैं तो ये कानूनी रूप से गलत है। और अगर ये है तो मैं नहीं मानता कि झंडा फहराना कहीं कोई बात है। और वो झंडा किसी एक, मतलब ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान का, चीन का फहराया, जितना भी फहराया है, अगर वो है, आप समझते हैं कि भाई ये कोई अपराध है तो उनके खिलाफ जिन लोगों ने किया करो कार्रवाई, आप करो। लेकिन मुझे नहीं लगता कि कहीं किसी कानून में ये कोई अपराध है, किसी तरह का कोई अपराध है जो ये सारी चीजें बताई जा रही हैं।